चिराग पासवान और पशुपति पारस के लिए एनडीए ने अलग फॉर्मूला तैयार किया है। क्या है वो फॉर्मूला, देखिए आप।
सूत्रों के मुताबिक लोक जनशक्ति पार्टी के कोटे की सभी 5 सीटें चिराग पासवान की पार्टी को मिल सकती हैं। हाजीपुर की सीट जहां से पशुपति पारस सांसद हैं, वो भी चिराग पासवान के हिस्से में आ सकती है। सूत्रों के मुताबिक आरएलजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष पशुपति पारस को एक भी सीट नहीं मिलेगी। माना जा रहा है कि पशुपति पारस को राज्यसभा भेजा जा सकता है। चिराग पासवान ने सीटों के बंटवारे को लेकर बीजेपी आलाकमान का आभार भी जताया है।
हमारे प्रधानमंत्री जी का धन्यवाद करता है। आज पुनः उस गठबंधन को एक नई मजबूती देने का कार्य किया।
बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आज अपने मंत्रिमंडल का विस्तार कर सकते हैं। कुछ विधायकों का मंत्री बनना तय माना जा रहा है।
बिहार में नीतीश कुमार के नेतृत्व में एनडीए सरकार बनने के करीब 1.5 महीने बाद पहला मंत्रिमंडल विस्तार होगा। जेडीयू कोटे से नीतीश मंत्रिमंडल में शामिल होने वाले जिन नेताओं के नामों की संभावना है, उनमें अशोक चौधरी, रत्ने सदा, महेश्वर हजारी, सुनील कुमार, लेसी सिंह, मदन सैनी, शीला मंडल और जयंत राज शामिल हैं। बीजेपी की ओर से मंत्रिमंडल में कई नए चेहरे शामिल हो सकते हैं। लोकसभा चुनाव को देखते हुए इस मंत्रिमंडल विस्तार में जातीय और समीकरण पर भी फोकस रहेगा।
इधर टिकट ना मिलने से Mamata Banerjee के भाई Babun Banerjee नाराज हो गए हैं। खबर है कि वो निर्दलीय भी चुनाव लड़ सकते हैं।
TMC ने Howrah Lok Sabha seat से Prasun Banerjee को फिर से उम्मीदवार बनाया है, जिससे Babun Banerjee नाराज हैं। उनके बीजेपी में भी जाने की अटकलें हैं। इस बीच Mamata Banerjee ने खुलकर कहा है कि बाबुन के बीजेपी से रिश्ते हैं और वो उन्हें भाई नहीं मानती।
ममता दीदी आज पूरा उनका जो स्टैंड वो क्लियर कर दिया है, वो परिवारवाद का विरोध में है। हमारा फैमिली से ही ये लोकसभा का टिकट मांगेगा सब लोग।
वहीं 2 साल पहले बीजेपी छोड़कर TMC में आए अर्जुन सिंह भी बैरकपुर लोकसभा सीट से टिकट नहीं मिलने से नाराज हैं और उन्होंने भी बीजेपी में जाने के संकेत दिए हैं।
और वहीं लोकसभा चुनाव से पहले कांग्रेस को बड़ा झटका लगा है। यूपी कांग्रेस के कद्दावर नेता अजय कपूर कांग्रेस छोड़कर बीजेपी में शामिल हो गए हैं।
अजय कपूर कानपुर सीट से 3 बार विधायक रह चुके हैं और इस बार कानपुर से लोकसभा चुनाव लड़ना चाहते थे।
देश की तरक्की के लिए अपने आप को मोदी जी के परिवार में सम्मिलित करना चाहिए। जीवन जितना मेरा है, मैं भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व को समर्पित करता हूं।
वहीं महाराष्ट्र में कांग्रेस नेता संजय निरुपम के भी बीजेपी में जाने की अटकलें तेज हैं। संजय निरुपम ने बीजेपी नेता अशोक चौहान से मुलाकात की है।
नवजोत सिंह सिद्धू ने पत्नी के बीमार होने के चलते लोकसभा चुनाव लड़ने से इंकार कर दिया है।
खबर है कि कांग्रेस पार्टी सिद्धू को पटियाला से कैप्टन अमरिंदर सिंह की पत्नी और संभावित बीजेपी उम्मीदवार परनीत कौर के खिलाफ चुनाव मैदान में उतारना चाहती थी, लेकिन नवजोत सिंह सिद्धू ने कैंसर से पीड़ित अपनी पत्नी के इलाज को समय देने की बात कहते हुए लोकसभा चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया है। हालांकि सिद्धू ने प्रदेश की राजनीति में सक्रिय रहने की बात जरूर कही है। वहीं विधायक दल नेता प्रताप सिंह बाजवा और प्रदेश अध्यक्ष अमरिंदर राजा बरार ने टिकट मिलने पर चुनाव लड़ने की सहमति दे दी है। कांग्रेस पंजाब के सभी सांसदों को फिर से टिकट दे सकती है।